तो ये है Samsung का S23 जो मैंने खाली फिफ्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ में खरीदा है। आप बोलोगे क्या मजाक कर रहा है यार, अस्सी हज़ार का फ़ोन है। वेल एक्चुअली अमेजोन पे काफ़ी अच्छी डील्स थी। पहले मुझे फाइव थाउजेंड का कूपन मिला, फिर आठ हज़ार का कार्ड पे कैशबैक, फिर मेरे पास एक बेकार सा फ़ोन पड़ा था जो मैंने सोचा एक्सचेंज करवा लूँ तो उसका चार हज़ार, एंड इस पे भी अमेजोन ने सेवन थाउजेंड एक्सचेंज बोनस दिया। तो कुल मिला के फिफ्टी सिक्स थाउजेंड। ये ऑफर आती जाती रहती है, सो I am not sure अभी अवेलेबल है या नहीं, कुछ ना कुछ ऑफर तो होगी, देख लेना। बट आप मुझे बोलोगे ये सब जान के मैं क्या करूँ यार, पहले ये तो बताओ कि ये फ़ोन खरीदने लायक है या नहीं है। तो चलो उसके बारे में बात करते हैं। कॉम्पैक्ट फोन्स के नज़रिए से मेरे हिसाब से एक बेस्ट स्मार्टफोन है, बिकॉज अब मिनी फोन्स उतने बनते नहीं है। देखो यार इसको कितना मस्त कॉम्पैक्ट है, हाथ में कितना लाइट वेट फील करता है, एक हाथ से आराम से आप यूज़ कर सकते हो। एंड कॉम्पैक्ट फोन्स का एक्चुअली मेजरली प्रॉब्लम क्या होता है कि थ्रॉटलिंग होती है, ओवर हीटिंग होती है, बैटरी उतनी अमेजिंग नहीं होती है। इसका जो पुराना वर्जन था S22, उस पर भी ये सारे प्रॉब्लम्स थे, but this time Samsung says it's different. ये लोग आपके एक्स की तरह झूठ नहीं बोल रहे, सच में यहाँ पे काफ़ी पॉजिटिव चेंज आया है and the full credit goes to the Snapdragon eight Gen two processor. मैं दो तीन हफ्ते से इस फोन को यूज़ कर रहा हूँ, हैवी गेमिंग की है यहाँ पे मैंने, मल्टीटास्किंग, कैमरा बहुत यूज़ किया है, मतलब बहुत सारी चीज़ें यूज़ की है, फाइव जी पे फ़ोन को यूज़ किया है, एंड स्टिल यहाँ पे मुझे ना तो थ्रॉटलिंग देखने मिला है एंड ना ही ओवर हीटिंग देखने मिला है, and it has been one of my best experience on any Samsung phones. Funny चीज़ ये है कि Samsung ने फाइनली उनके फैक्ट्री का प्रोसेसर नहीं डाला उनके फ़ोन में एंड सारी प्रॉब्लम्स दूर हो गई, बिकॉज गेमिंग के बारे में तो आप सोच भी नहीं सकते थे Samsung के फ़ोन पे। Everyone used to say no for gaming, but इसमें आप एक्चुअली गेमिंग कर सकते हो। मैं ये नहीं बोल रहा कि ये बेस्ट गेमिंग फ़ोन है, but still because of the Snapdragon eight Gen two आप गेंशिन इम्पैक्ट चला लो, मैंने चलाया हायर सेटिंग्स पे, फ्रेम रेट आपको दिखा रहा हूँ अभी, BGMI खेला मैंने, आप कैजुअल गेमिंग डेफिनेटली कर सकते हो। तो नेक्स्ट टाइम अगर आपका गेम प्ले खराब है तो आप फोन पे नाम मत डालना, आपको इंप्रूव करने की जरूरत है। So I am very happy with the processor. And उसके अलावा यहाँ पे स्टोरेज भी आपको काफी फास्ट दी गई है, U F S four point zero की स्टोरेज है। एंड एक ये कंफ्यूजन बहुत लोग करते हैं यार, वन ट्वेंटी एट जी बी में U F S three point one है, टू फिफ्टी सिक्स है, उसके ऊपर में U F S four point zero है। अब इससे आपके प्रैक्टिकल लाइफ में क्या फर्क पड़ेगा? आई डोंट थिंक सो ज़्यादा कुछ फर्क पड़ेगा। आप जितना टाइम पहले बिगाड़ते थे फोन पे उतने ही बिगाड़ने वाले हो। बट हाँ, I can say one thing कि जितना भी आप टाइम आप बिगाड़ोगे बिना इरिटेशन के बिगाड़ोगे, क्योंकि वन यू आई काफ़ी स्मूथ है। स्पेशली वन यू आई फाइव पॉइंट वन जो है उसके बाद फ़ोन मक्खन की तरह चल रहा है। वन ट्वेंटी हर्ट्ज पे भी मुझे कोई भी लैग या स्टटर देखने नहीं मिलता है एनिमेशंस में। And Samsung I feel has taken a big leap with One U I. यहाँ पे इतने सारे फीचर्स है, अगर मैं आपको बताने बैठूँ ना, इसके लिए अलग से आठ दस मिनट का वीडियो बनाना पड़ेगा। यहाँ पे बिक्सबी काफ़ी सारी चीज़ें कर सकता है, उसके अलावा Samsung पे है, लिंक टू विंडोज़ है, ये एज पैनल है, आपके पास डेस्क मोड है, सिक्योर फोल्डर है। There are so many features, मतलब जो भी बेसिक फीचर्स आपको प्रैक्टिकल फीचर्स फोन में चाहिए होते हैं यूज़ करने के लिए, आपको यहाँ पे सारे मिलेंगे, उसके अलावा और कुछ भी मिलेंगे। फीचर्स के साथ थोड़ा थोड़ा ब्लोटवेयर भी आता है, बट ओवरऑल मुझे वन यू आई से कोई भी कंप्लेन नहीं है। मेरे हिसाब से this is one of the top user interfaces out there, because यहाँ पे एक तो ये लोग इतने सारे फीचर्स भी दे रहे हैं, काफ़ी स्मूथ भी रखा है ऑप्टिमाइजेशन, अपडेट्स भी दे रहे हैं, 4 years of Android updates, 5 years of security patch and इनकी अपडेट्स टाइम पे भी आती है। एंड कुछ स्पेशल लोगों के लिए एक फीचर होता है वन यूआई में जो उन लोग को बहुत पसंद है, आप कॉल रिकॉर्ड कर सकते हो, सामने वाले को पता नहीं चलेगा। So that is still retained on the S23 series. But अभी भी एक चीज़ है जिसमें मैं उतना इंप्रेस नहीं हुआ एंड दैट्स बैटरी लाइफ। अब यहाँ पे बैटरी इन्होंने बढ़ा दी है, 3900 मिली एम्प आवर्स की बैटरी तो है, बट अगर आप फोन को एकदम हेवीली यूज करोगे ना तो at the end of the day आपको चार्जर पे फोन लगाना पड़ेगा। अगर मैं मेरे यूजेज की बात करूँ तो मैंने अलग अलग टाइप से इस फोन को यूज़ किया है। जिस दिन मैंने इसको हेवीली यूज़ किया है मुझे साढ़े चार घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम मिला है। So that was not very amazing. Phone रात तक चल जाता था आठ नौ बजे तक, but I would have to put it on the charger. But अगर जब मैंने इसे नॉर्मली यूज़ किया है, जब मैं खाली सोशल मीडिया देख रहा हूँ, फोन कॉल्स कर रहा हूँ, बेसिक सारे काम कर रहा हूँ, तब मुझे एक्चुअली साढ़े पाँच घंटे तक का भी स्क्रीन ऑन टाइम मिला है। स्क्रीन ऑन टाइम है ना आपके यूजेज पे डिपेंड करेगा। अगर आप खाली मूवीज़ देखते हो, सोशल मीडिया करते हो एंड कम काम करते हो तो आपको सेम फोन पे छः सात घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम मिल सकता है। बट अगर आप हैवी काम कर रहे हो, जैसे कि गेमिंग हो गया या फिर आप फाइव जी बहुत यूज़ कर रहे हो, आपके ढेर सारे वीडियो कॉल्स होते हैं फोन पे, तो आपको कम स्क्रीन ऑन टाइम मिलेगा। तो ये रैंडमली इंटरनेट पे स्क्रीन ऑन टाइम कंपेयर करना बंद कर दो कि किसका ज़्यादा लंबा है किसका ज़्यादा छोटा है, depends on how you use it. Although where I am really sad about this phone is that कि यहाँ पे चार्जिंग स्पीड उतनी ज़्यादा नहीं है, खाली 25 वॉट का चार्जर दिया है samsung ने यहाँ पे। 23 प्लस एंड 23 अल्ट्रा पे आपको और ज़्यादा 45 वॉट के चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है, तो इसको चार्ज होने में भी टाइम लगता है। मतलब ये samsung कौन सा 300 आई क्यू लगा रहा है पता नहीं, ऑलरेडी पता है कि ये फ़ोन की बैटरी छोटी है, तो एटलीस्ट इसको फास्ट चार्जिंग तो दे दो यार, तो एटलीस्ट आधे घंटे में ऐसे 50-60% बैटरी चार्ज हो जाती तो लोगों को और कम एंग्जाइटी आती। तो ईजिली आपको एक घंटा एक घंटा पंद्रह मिनट लगेगा जीरो से हंड्रेड परसेंट चार्ज करने के लिए। But the good thing is S22 जितनी हॉरिबल बैटरी नहीं है इसकी, नॉर्मल यूजेज पे एक दिन चलेगी। And to be honest battery life के अलावा ये फोन पे मुझे प्रैक्टिकली कोई और कॉम्प्रोमाइज लगता नहीं है, क्योंकि अगर मैं पीछे इसके कैमरास की बात करूँ तो ट्रिपल कैमरा सेटअप है similar to Samsung S22 series, but यहाँ पे प्राइमरी सेंसर जो है that is a 50 megapixel sensor and overall मुझे ये फोन का कैमरा बहुत ज्यादा अच्छा लगा। आपके पास अल्ट्रा वाइड सेंसर भी है, आपके पास एक टेलीफोटो कैमरा भी है, so it is a complete camera setup. And अगर मैं इसके फोटोज की बात करूँ तो फॉर एन एवरेज यूजर बहुत अच्छे लगेंगे फोटोज आपको। samsung का जो कलर ट्यूनिंग है वो थोड़ा सा सैचुरेटेड करता है फोटोज को, but it does it in a good way, तो फोटोज काफी अच्छे निकल के आते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप कलर्स देखोगे, स्किन टोन्स देखोगे तो काफी प्लीजिंग लगते हैं। कुछ फोन्स कभी कभी थोड़ा ज्यादा नेचुरल रखते हैं, samsung थोड़ा बूस्ट करता है। मैं आपको कॉम्पिटिशन के साथ फोटोज अभी दिखा रहा हूँ एंड ऑनेस्टली मुझे ये कैमरा से कोई दिक्कत नहीं लगी। एच डी आर भी अगर आप देखोगे तो ऐसे अग्रेसिव लाइटिंग सिनेरियोज में भी डार्क एरियाज है, लाइट एरियाज है, सबको ही अच्छी तरह से रखता है। बस एक क्रिटिसिज्म अगर मुझे करना होगा तो मैं करना चाहूँगा कि यहाँ पे डिटेल्स थोड़ी सी कम लगी मुझे कभी-कभी बाकी फ़ोन्स के कंपैरिजन में, स्पेशली जब भी अगर आप लो लाइट कंडीशंस में जाते हो या कम लाइटिंग वाली कंडीशंस में जाओगे ना, तो वहाँ पे फोटोज़ थोड़े सॉफ्ट लगे मुझे बाकी फ़ोन्स के कंपैरिजन में। But like I said, an average user will not notice this and मेरे हिसाब से ये one of the best cameras है बिकॉज ये कंसिस्टेंट है।
आप इसे कोई भी सिचुएशन में डाल दो, ये अच्छे फोटोज 99% खींच के लाएगा। And I think that is what is important for majority of the people. And ये performance across the board consistent है। मुझे स्पेशली इसका थ्री एक्स लेंस काफ़ी अच्छा लगा, इससे काफ़ी बढ़िया पोर्ट्रेट्स आप खींच सकते हो as you can see in these photos, मस्त लगे मुझे। अल्ट्रा वाइड कैमरा भी इसका काफ़ी अच्छा है। So all in all I don't think people will complain because जो सेल्फी कैमरा भी है वो भी samsung ने अब अपग्रेड कर दिया है in comparison to the S twenty two series. And आप देख सकते हो इस पर सेल्फीज काफ़ी अच्छे आते हैं। दो मोड है यहाँ पे, थोड़ा सा वाइडर मोड पे भी आप ले सकते हो, थोड़ा सा जूम्ड इन मोड पे भी आप ले सकते हो। And I overall like the performance of the back camera and front camera in different scenarios. And video के मामले में भी I feel samsung ने काफ़ी इंप्रूवमेंट किया है because you can see the samples right now and I feel dynamic range काफ़ी अच्छी है। फोर के थर्टी पे एक्चुअली आप लेंसेज भी स्विच कर सकते हो, मतलब ultra wide, telephoto, main camera, front camera, ऐसे आप हर जगह पे स्विच कर सकते हो। एंड एक्चुअली अब आप rear facing camera and front facing camera दोनों पे एच डी आर वीडियोस भी रिकॉर्ड कर सकते हो। यहाँ पे एट के वीडियोस रिकॉर्ड करने का भी ऑप्शन है। एंड वीडियो वाइज भी आईफोन जितना अमेजिंग नहीं है ये लो लाइट में, but still for majority of the people it will get the job done. And specially ये जो लेंसेज स्विच करने का फीचर है वो मुझे काफ़ी हैंडी लगता है व्लॉग करते टाइम। खाली आप ये फोर के सिक्सटी पे नहीं कर सकते। एंड मैंने डे लाइट में फोर के सिक्सटी एफ पी एस में वीडियो रिकॉर्ड करके भी देखे काफ़ी टाइम तक एकदम ब्रॉड सनलाइट में, मुझे कोई ओवर हीटिंग की इश्यूज नहीं लगे। एंड इसका कैमरा ऐप भी मुझे one of the most versatile लगता है बिकॉज यहाँ पे अगर आप ऑप्शंस पे जाके देखोगे तो पोर्ट्रेट वीडियो, सिंगल टेक, ऐसे काफ़ी सारे फीचर्स है which a lot of people might end up using. बस खाली शटर लैग इनको और थोड़ी इंप्रूव करने की ज़रूरत है बिकॉज अभी भी कभी-कभी मैं फोटो का बटन दबाता हूँ एंड फोटो क्लिक होता है ना, उसमें छोटा सा गैप लगता है मुझे। एंड फिर हम फोन को फ्लिप करके इसके डिस्प्ले पे आते हैं तो this is one of the best parts about the phone because ये काफ़ी कॉम्पैक्ट है। 6.1 इंच का डिस्प्ले है, टेन एटी पी पैनल है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज है। यहाँ पे गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 भी है on the front of the screen and ये डिस्प्ले एच डी आर टेन प्लस भी सपोर्ट करता है। अगर आप नेटफ्लिक्स में जाके देखोगे तो एच डी आर टेन का सपोर्ट भी है। इसकी जो पीक ब्राइटनेस है एज वेल एज जो आउटडोर ब्राइटनेस है वो भी काफी बढ़िया लगी मुझे। एंड यहाँ पे कुछ लोगों को क्वेश्चन आ रहा था कि क्या इसकी ब्राइटनेस डिम हो जाती है when you are outdoors sunlight में, तो आई डोंट थिंक ऐसा होता है। मतलब डिपेंड करता है आप फोन पे क्या करते हो। मैं ऐसे नॉर्मली बैठा था सनलाइट में फुल ब्राइटनेस पे, सोशल मीडिया ब्राउज कर रहा था फाइव जी पे, रील्स वील्स देख रहा था, तो मेरी ब्राइटनेस कम नहीं हुई थी। बट जैसे ही मैंने फोर के सिक्सटी पे वीडियो रिकॉर्ड करना चालू किया, थोड़े टाइम में ब्राइटनेस कम हो गई। तो I don't think casual usage में आउटडोर्स में ब्राइटनेस जल्दी से कम हो गई। And if I talk about the actual display quality, it's really really good. मतलब samsung को पता है कि अच्छे डिस्प्लेस कैसे बनाने हैं। कलर्स की बात कर लो, व्यूइंग एंगल्स की बात कर लो, एच डी आर परफॉर्मेंस की बात कर लो, everything is right there. But just मेरी एक कंप्लेन है samsung से, वो ये है कि ये लोग डॉल्बी विजन नहीं देते। एंड samsung का पर्सनल ईगो प्रॉब्लम है डॉल्बी विजन के साथ। उन्होंने एच डी आर टेन प्लस बनाया है एंड डॉल्बी ने डॉल्बी विजन बनाया है। तो samsung इज लाइक नहीं, हम डॉल्बी विजन नहीं देंगे, हम एच डी आर टेन प्लस ही देंगे।
बट द प्रॉब्लम इज कि नेटफ्लिक्स पे जो मेजोरिटी शोज है वो डॉल्बी विजन के लिए ऑप्टिमाइज्ड है, H D R ten plus के लिए नहीं है, तो वो एच डी आर टेन पे प्ले होता है, तो वो थोड़ा सा परफॉर्मेंस आई फील चला जाता है। फोन पे तो उतना फर्क नहीं पड़ता, बट ये लोग उनके टीवीज में भी डॉल्बी विजन नहीं देते हैं, मतलब हंड्रेड परसेंट ब्रेन यूज करता है Samsung. But anyways this is a solid display panel. यहाँ पे इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी है, अल्ट्रासोनिक टाइप का है, and it's fast, it works, मुझे कोई दिक्कत नहीं लगी यहाँ पे। You just have to use a correct tempered glass. अगर आपको एक ख़राब टेम्पर्ड ग्लास लगाओगे तो आपका फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं चलेगा। मैं जो यूज़ कर रहा हूँ, मतलब आप देख सकते हो मेरे फ़ोन पे, पता भी नहीं चलेगा आपको टेम्पर्ड ग्लास है। तो मैं जो ग्लास यूज़ कर रहा हूँ उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से ले लो। एंड यहाँ पे स्पीकर्स भी है, स्पीकर का आउटपुट मुझे ठीक ठाक लगा कंसिडरिंग एक कॉम्पैक्ट फोन है, nothing to complain about here. And इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफी मस्त है। बैक पैनल पे भी आपको गोरिल्ला ग्लास विक्टस टू मिलता है, एंड ये मैट फिनिश वाला जो ग्लास है मुझे काफ़ी अच्छा लगा, because as you can see specially एक क्रीम कलर में the phone looks really nice. ये फिंगरप्रिंट को कहीं पे भी दिखाता नहीं है, तो आपका फोन एकदम हमेशा क्लीन लगता है। एंड जो साइड्स भी है that is made out of metal, aluminium है, तो ऑल एंड ऑल फोन की जो हाथ में फील है that is very very premium. And क्योंकि ये कॉम्पैक्ट फोन है, ये हाथ में एकदम लाइट फील करता है, अब एक हाथ से आसानी से यूज़ कर सकते हो। And even if you put a cover on the phone, मुझे पर्सनली इसका लुक काफ़ी पसंद है, तो मैंने एक ट्रांसपेरेंट कवर डाला है। तो अगर आप कवर भी डालते हो फोन पे फिर भी ये उतना ज़्यादा बल्कि फील नहीं करता। एंड कंसिडरिंग ये कॉम्पैक्ट फोन है, बिल्ड क्वालिटी में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, आपको सेम आईपी रेटिंग मिलती है। यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग भी है, हैप्टिक्स भी है फोन के, काफ़ी बढ़िया लगे मुझे। फाइव जी का प्रॉपर सपोर्ट है, मैंने जियो फाइव जी के साथ यूज़ किया एंड मस्त स्पीड्स मिल रही थी मुझे, so no complaints there. And यहाँ पे एक्चुअली samsung ने आपको यू एस बी थ्री पॉइंट वन का पोर्ट भी दिया है, तो आप इसे एच डी एम आई के थ्रू मॉनिटर में कनेक्ट करके या तो स्क्रीन मिरर कर सकते हो या तो डेस्क मोड यूज़ कर सकते हो। So all of those things are there. Call quality, network reception, everything has been amazing. And यहाँ पे रिवर्स वायरलेस चार्जिंग भी है, तो अगर आपको आपके ईयरबड्स को या फिर इमरजेंसी में कोई दोस्त का फोन चार्ज करवाना है तो आप वो भी कर सकते हो। And at the end of the day अगर आप सब कुछ कंसिडर करोगे ना तो एस ट्वेंटी थ्री मुझे एक प्रॉपर कंप्लीट फ्लैगशिप लगता है। अगर आपको कैमराज में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी नहीं है, you don't want a big phone and आपको बेस्ट कैमरा नहीं चाहिए, तो एस ट्वेंटी टू अल्ट्रा लेने की जरूरत नहीं है। You can settle for an S twenty three. Eighty thousand की प्राइसिंग मुझे पर्सनली थोड़ी ज़्यादा लगती है, एटी थाउजेंड ही आपको देना है तो थोड़ा और दे के आप अल्ट्रा भी खरीद सकते हो। बट कंसिडरिंग कि इस पर जो ऑफर्स आते जाते रहते हैं, मतलब कुछ ना कुछ ऑफर तो होती ही है, तो अगर आप इसे सिक्सटी थाउजेंड के आसपास या सिक्सटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के आसपास खरीद सकते हो, then I think at this price point ये काफ़ी अच्छी डील है। The only one downside that I have with this phone is कि यहाँ पे बैटरी शायद कुछ लोगों को कम लग सकती है, बट कंसिडरिंग कि यहाँ पे अब स्नैपड्रैगन एट जेन टू है, आई फील एवरेज यूजर्स के लिए दिक्कत नहीं आनी चाहिए। फिर भी अगर आपको बैटरी के लिए एंग्जाइटी है, अगर आपको फास्टर चार्जिंग चाहिए तो आप एस ट्वेंटी थ्री प्लस कंसिडर कर सकते हो। बट आई फील अगर आपको कॉम्पैक्ट फ़ोन चाहिए, इससे बेटर डील आपको ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में अब तक तो नहीं मिलने वाली है। बता देता हूं मैं आपको कि this is not sponsored by Samsung, मैंने खुद ये फ़ोन खरीदा था, तो एज सच मेरा कोई एजेंडा नहीं है यहाँ पे, मैं आपको मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। I am very impressed with this phone. Video अच्छा लगा तो लाइक करो, नहीं अच्छा लगा दो बार डिसलाइक कर लेना। If you want to know कि samsung ने क्या मैसअप कर दिया था स्नैपड्रैगन एट जेन वन के साथ, वीडियो आपको यहाँ पे मिल जाएगा एंड मेरे लेटेस्ट रिव्यूज आपको यहाँ पे मिल जाएंगे।